भारत में यंग पॉलिटिसियान यंग लीडर्शिप की कमी है बिल्कुल नहीं बैंगलॉर में सूर्या जी है आपके अपने पाइलेट बोला यहां पेसे इंद्या जी है ऐसे बहुत सारी लोग लेकिन आप उनको लाइब आप लाइट में आने नहीं दे रहें अगर पालिटिक से में बात करते हैं तो किस हद तक हावी है उसके माइने या उसकी सीमाएं क्या होना चाहिए नहीं होना चाहिए वह एक मूवी आई थी रेदेक रोशन जीगी कि राजा का वेटा राजा ही नहीं बनेगा ऐसा ही गोस्ता ना टायलोग तो वही चीज होनी चाहिए राजनीदी में भी कि याड चलो विधायक का बेटा विधायक ही नहीं बनेगा भाई उनको उनने नाम कमाया अच्छी बात है लेकिन किसी जमीन से जोड़े व्यक्ति को भी मौका मिलें उनने कमा लिया उनका टाइम पीरिएट तक माने उनने कम जाते हैं और कमाये और कमाने किसी नए व्यक्ति को भी मौका मिले जो काम कर ना, जो काम करना चाहता है अब जैसे आपने बोला कि मद्ध प्रदेश में सीम सोराज आने चाहिए कि नहीं आने चाहिए किसी मदला कि 60% वोट तो यही जाएंगे कि नहीं आने चाहिए मद्द प्रदेश में अब चहरा चाहिए है किसी यूद का मद्द प्रदेश में नया चहरा चाहिए मामा को देख देखके बोर हो गए हैं सब बहुत देख लिया है मामा को बोर हो चुके मामा को देख देखके मामा केंद्र में जाएं मामा केंद्र में जाएं वहां बैठें करें दो कि यहां करें यहां फे आब हमें चाहिए और को समझें कि इन को चाहिए क्म क्या चाहिए चाहिए है एक्शली में यूद को तो सबसे ज्यादा विकास ही चाहिए कि एम्प्लॉइमेंट मिल जाए और तरक्की हो ग्रोथ हो ओवर आल देश की ग्रोथ हो